हमारे प्रिये दर्सक आज हम लोग शुनेंगे होलिका दहन के बारे में जैसा कि आप जानते हैं कि भारत का एक महान और पवित्र पर्व है होलिका दहन तो आज हम लोग इसी के बारे में चर्चा करेंगे और जानेंगे कि प्रते एक वर्स हम लोग खुलिका दहन क्यों मनाते हैं खुलिका दहन मनाने का रीजन क्या है पौरानिक कथा के अंसार खुलिका हिरन्यक सिपूब की बहन थी जो हुलिका थी और हिरन्यक सिपूब की बहन थी जिसे बदान मिला था कि वह आग में नहीं जल सकती जो हिरन्यक सिपूब की जो बहन थी हुलिका उसको भगवान से बदान मिला हुआ था कि वह आग में नहीं जलेगी फिर अपने भतिजे पहलाद को गोद में बैठा कर वह आग की आलाव में बैठ गई जो हिरन्यक किश्प का पुत्र था पहलाद को जलाने के लिए ओ आग में बैठ गई जो हिरन्यक किश्प्का पुत्र था जिसका नाम था पहलाद पहलाद था भगवान विश्णों का एक समर्पित उपासक था मतलब भगवान विश्व का वह भग्द था तो हिरनक कश्व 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 जो है अपनी बहन होलिका से बोला बहन मुझे तुम्हारी मदद चाहिए वो अपने पुत्र को ही मारने के लिए अपनी बहन होलिका का मदद दिली होलिका प्रहाट को गोद में लेकर चीता पर बैठ गई जो आपका चीता है उस पर लेकर प्रहाट होलिका जो है पहलाद को लेकर बैठ गई वह इस उमीद से बाठे थी कि मुझे कुछ नुक्षान नहीं होगा और पहलाद जो है जलकर राक हो जाएगा जिस समय हिरनकशप की जो बहन होलिका थी वो पहलाद को जब आग में लेकर बैठी उसी समय पहलाद में अग्नी में बैठकर विश्णू से प्रात्ना करने लगा वो भगवान विश्णू से प्रात्ना करने लगा उसे सुरचित रखने के लिए प्रात्ना की वो भगवान विश्णू से सुरचित रहने के लिए प्राथना की और भगवान विश्णू ने पहलात का बात सुन लिया और उसी वक्त जिस वक्त वो पहलात को आग में लेके बैठी थी उसी वक्त भगवान विश्णू ने हवा का जोका बुलाया बगवान बिश्णु ने हावा का छोका बुलाया जिससे साल जो होलिका थी एक शाल सोल लोड़ी थी जिससे साल बभ़ा सलंस के ओपर ऊड़ गई और पहलात पर एक खिर गया जो शाल यूज रखी थी वो साल जो है भगवान विश्टु ने जब देखा कि ये तो बहुती अत्याचार हो रहा है तुम्होंने एक हावा का छोका बुलाया और जुब सौल ओर लखी थी पुलिका तुम्हों हावा की जोक्या से फुलिका से सौलिका की वदन से उरकर पहलाद के सिरी पे चला गया जिसे वह आग की लप्टों से बच गया और पहला जो है आग की लप्टों से बच गया वही दुस्ट हुलिका जल गई कि जब कुछी समय बाद कुछी समय बाद दुस्त हिरनक कश्चप की मिर्थ हो गई जो पहलात का जिसको बुआ बोलते हैं या फुआ बोलते हैं फुआ थी और हिरनक कश्चप जो था वो पहलात का पिता था ये दोनों को मिर्थ हो गया होलिका तो आग में जल गई और दिन बाद ही उसका पहलाद का जो पिता था हेरनक कश्यप वो भी मर गया तो पहलाद उस अस्थान के तो पहलाद उसी अस्थान पर राजा बन गया और उसने बुद्धिमानी और निष्ठा से शासन किया होलिका दहन जिसे छोटी होलिया अलाव उस्था के रूप में जाना जाता है इस अनुष्ठान का प्रात्निक उद्धिश बुराई पर धर्म की जीत का जस्त मनाया कहानी का सार्या है कि अच्छाई हमेशा बुराई को हराती तो इस काने के मद्ध से हम यह समझ रहें कि हमेशा अच्छाई की जीत होती है और बुराई का बिनास होता है पुराई प्राजित होता है यहां वही हो रहा था जो कि एक ख्रनिक कश्यक का जो पुत्र पहलाद था वो भगवान विश्णु का उपा सक था भगवान यह डिसाइड किया कि अब पहलाद को मुझे मारना है लेकिन मैं कैसे मार हूँ तो उसमें अपनी बहान होलिका से सहारा लिया त्योंकि उसकी बहान का भगवान से असिर्वाद मिला हुआ था बर्दान मिला हुआ था कि तुम अग्णी में नहीं जलोगी उस बर्दान का उसकी बहान होलिका ने दुर्प्योग कर रही थी उसी दुर्प्योग को भगवान विश्णु ने देखा कि ये तो अनर्थ हो रहा है तो भगवान विश्णु ने उसी समय एक टेज हवा की छूँके लाएं और पहलाद को पचा लिया हरधात इस कहानी से हम यहीं सीखते हैं कि अच्छाई को हमेशा जीत होती है बुराई हमेशा प्राजित होता है